FITTER KNOWLEDGE BY ARUN SIR YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आज हम शुरू करने जा रहे हैं जो हमारा इलेक्ट्रीशियन का पेपर का सॉल्व चल रहा है। तो अगला सीरीज, अगला पेपर हम लेकर के हाजिर हैं जो कि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड के लिए है। देखेंगे ये पेपर जो था ये 18 अगस्त 2022 को शाम के तीन बजे, शाम के तीन बजे से लगाए पाँच बजे के बीच में हुआ था और ये इलेक्ट्रीशियन फ़र्स्ट ईयर का पेपर है। चलिए तो देखते हैं पहला question, calculate the value of the resistance R two in the parallel circuit. ये जो सर्किट दिया हुआ है इसमें हमें are to का मान ज्ञात करना है। देखिए इस क्वेश्चन को हम पहले भी करा चुके हैं कि समांतर परिपथ में are to का मान ज्ञात कीजिए। तो समांतर परिपथ में are to का जो मान होगा वो होगा हमारा छः एम्पियर। कितना होगा? तो ये होगा हमारा छः एम्पियर, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, <clears throat> बिजली की मात्रा के लिए इकाई क्या होता है? पहला दिया है वा वोल्ट प्रति सेकेंड, दूसरा दिया है एम्पियर प्रति सेकेंड, तीसरा दिया है कुलाम और चौथा दिया है महो। तो देखेंगे इसका जो करेक्ट आंसर सही होगा। क्वेश्चन क्या पूछा है, बिजली की मात्रा के लिए इकाई क्या है? तो याद रखेंगे Q बराबर जो होता है I into T होता है और इस Q का जो मात्रक होता है वो होता है कुलाम। क्या होता है? कुलाम होता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर सही है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी कुलाम्ब। और याद रखेंगे महो जो होता है ये हमारी चालकता की इकाई है। किसकी इकाई है? तो ये चालकता की इकाई है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीन क्या कहता है, चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती क्या होता है? चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती क्या होता है? पहला दिया है तापमान, दूसरा दिया है लंबाई, तीसरा दिया है रजिस्टिविटी, चौथा दिया है अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। याद रखेंगे जो चालक का प्रतिरोध होता है उसको चार कारक प्रभावित करते हैं। पहला जो होता है कि दिया गया टेम्परेचर जो होता है कि याद रखेंगे प्रतिरोध को प्रभावित करने वाले कारक में पहला जो होता है तापमान। क्या होता है? तापमान। याद रखेंगे अगर टेम्परेचर आप बढ़ाते हैं तो टेम्परेचर के समानुपाती होता है रेजिस्टेंस। तापमान बढ़ाने पर प्रतिरोधकता बढ़ती है। दूसरा बात याद रखेंगे लंबाई। क्या याद रखेंगे? लंबाई। कहने का मतलब यह है कि लंबाई जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू are होता है। यदि आप तार की लंबाई बढ़ाते हैं तो प्रतिरोधकता क्या होगी? बढ़ेगी। तीसरा याद रखेंगे उसका क्या होता है तो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। क्या होता है? अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल। और ये जो होता है आर समानुपाते वन अपान ए होता है। मतलब जो प्रतिरोध होता है वो अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। क्या होता है? व्युत्क्रमानुपाती। यही हमसे क्वेश्चन में पूछ रहा है। लिखा है चालक के प्रतिरोध के व्युत्क्रमानुपाती क्या होता है, तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल।
टेम्परेचर जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, R directionally proportional to T. और आगे देखेंगे तो लंबाई जो होता है आर प्रोपोर्शनल टू एल होता है। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। अगला क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर चार, what is the symbol indicates. ये सिंबल क्या दर्शाता है? तो ये पहले भी हम देख चुके हैं। यह प्रतीक क्या दर्शाता है? आंसर दिया है मेज पंखा, दूसरा दिया है सीलिंग फैन, तीसरा छत का पंखा, चौथा तीसरा दिया है ब्रैकेट पंखा, चौथा दिया है निकास पंखा। तो इसका जो करेक्ट आंसर सही है वो है हमारा छत का पंखा। कौन सा ऑप्शन सही है? तो ऑप्शन नंबर जो है हमारा वो है आपका बी ऑप्शन सही है, छत का पंखा। चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। What is the name of the joint. इस जॉइंट का नाम क्या है? देखेंगे इस जॉइंट को अगर ध्यान से देखा जाए तो ये जॉइंट हमारा ऐसे करके ऐसे करके बना है। तो याद रखेंगे ये जॉइंट जो होता है मैरिड जॉइंट है। क्या नाम है इसका? तो इसका नाम है married joint, option number A, married joint. आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन पर। यूजी केबल में फेज कंडक्टर की तुलना में न्यूट्रल कंडक्टर का आकार क्या होता है? एक बटा दो होता है। कितना होता है? एक बटा दो। देखेंगे दिया है फेज चालक से आधा। क्या होता है? फेज चालक से आधा, एक बटे दो फेज चालक का क्या होता है? आधा होता है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, द्वितीयक सेल किस नियम से कार्य करते हैं? पहला फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम से, जूल के नियम से, फैराडे के विद्युत अपघटन से नियम से। तो याद रखेंगे जो द्वितीयक सेल होता है, जो सेकेंडरी सेल होता है, वो फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम पे काम करता है। फैराडे के विद्युत अपघटन के नियम पे कौन काम करता है? तो ये हमारा द्वितीयक सेल होता है। क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है, आई नियमों के अनुसार पावर सब सर्किट के लिए अधिकतम अनुमत भार क्या होना चाहिए? आई नियमों के अनुसार पावर सब सर्किट के लिए अनुमत भार क्या होना चाहिए? तीन हज़ार वाट होना चाहिए। क्या होना चाहिए? तो तीन हज़ार वाट होना चाहिए अधिकतम। अगला क्वेश्चन देखेंगे, करा what is the name of the mark as the X in the ground UG cable. अगर यूजी केबल में एक्स का मान पूछ रहा है तो इसको हम लोग क्या कहते हैं? वेडिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? इसका नाम वेडिंग होता है। ऑप्शन नंबर जो जो कि डी में दिया है वेडिंग। क्या नाम है? वेडिंग। आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर दस क्या कहता है, ऊर्जा मीटर में एल्युमिनियम डिस्क में दो सीधे छेद क्यों प्रदान किए जाते हैं? ऊर्जा मीटर में एल्युमिनियम डिस्क में दो सीधे छेद क्यों प्रदान किए जाते हैं? क्रिपिंग त्रुटि को रोकने के लिए। क्रिम्पिंग त्रुटि को रोकने के लिए, to arrest the crimping error, to arrest the crimping error या क्रिपिंग त्रुटि को रोकने के लिए। अगला क्वेश्चन, धुएं से सुरक्षा के लिए किस व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई का उपयोग किया जाता है? अगर धुएं से सुरक्षा चाहिए तो किस व्यक्तिगत सुरक्षा उपकरण पीपीई का उपयोग किया जाता है? गागल्स का किया जाता है, नोज मास्क का, कि एप्रन का, कि कान का? तो याद रखेंगे अगर धुएं से सुरक्षा चाहिए तो उसके लिए हम लोग नोज मास्क लगाते हैं। क्या लगाते हैं? जो लोग वेल्डिंग कर रहे होते हैं उनको नोज मास्क पहनना जरूरी होता है धुएं से सुरक्षा के लिए।
क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहता है, what is the name of the file. इस फाइल का नाम क्या है? इसे रास्प कट रेती कहते हैं। क्या कहते हैं? इसका नाम होता है रास्प कट रेती, रास्प कट रेती। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन क्या कहता है, एक, एक एकीकृत उपकरण कौन सा है? एक एकीकृत उपकरण कौन सा है? स्पर्श रेखा गैल्वेनोमीटर, डीसी वोल्टमीटर। याद रखेंगे इसका जो करेक्ट आंसर सही है वो है हमारा ऊर्जा मीटर या एनर्जी मीटर। अगला question, what is the name of the tool. इस टूल का नाम क्या है? ध्यान देंगे, अगर इस टूल को हम ध्यान से देखें तो इसके जो भुजाएं हैं वो बाहर की तरफ मुड़ी हुई हैं। किसकी तरफ मुड़ी हुई हैं? बाहर की तरफ अगर जब मुड़ी होती हैं तो इनको इनसाइड कैली इनसाइड माइक्रोमीटर कहते हैं। कौन सा माइक्रोमीटर? इनसाइड कैलिपर। इसका नाम होता है इनसाइड कैलिपर। ये कैलिपर बनाया है इनसाइड कैलिपर। अगर भुजाएं बाहर की तरफ मुड़ी हैं तो ये इनसाइड होगा, अगर भुजाएं अंदर की तरफ मुड़ी हैं तो इसको हम लोग आउटसाइड कहते हैं। कौन सा साइड? आउटसाइड कैलिपर कहते हैं। अगर याद रखेंगे एक भुजा जो होती है, एक भुजा हमारी टेढ़ी होती है तो इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम लोग जैनी कैलिपर कहते हैं। आगे चलेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर सही है वो ऑप्शन नंबर ए। अगला जो देखेंगे, अगला क्वेश्चन, सीलिंग रोज किस प्रकार का विद्युत उपसाधन है? सीलिंग जो रोज होता है ये हमारा आउटलेट एसो सीरीज होता है। कौन सा सीरीज होता है? Outlet SO series. आगे चलेंगे, वो ओम के नियम से संबंधित विद्युत राशियाँ कौन सी हैं? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। ओम के नियम से संबंधित विद्युत राशियाँ जो होती हैं, V समानुपाते I into V समानुपाते आई होता है या V बराबर I into are, मतलब वोल्ट करंट आएगा, वोल्टेज आएगा, रेजिस्टेंस आएगा। ऑप्शन नंबर जो है हमारा बी सही है। आगे चलेंगे, what is the name of the wire joint. इस वायर जॉइंट का क्या नाम है? इस वायर जॉइंट का जो नाम होता है उसे कहते हैं नॉटेड टैप जॉइंट। क्या नाम होता है? याद रखेंगे, इस फिगर को देख लीजिए, इसको नॉटेड टैप जॉइंट कहते हैं, नॉटेड टैप जॉइंट कहते हैं। ऑप्शन नंबर हमारा जो है वो है option number knotted tap joint. आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, what is the name of the drill bit. इस ड्रिल बिट का नाम क्या है? इसे कहते हैं, इस ड्रिल बिट का नाम क्या है? तो देखेंगे आंसर, टेपर सैंक बिट है। कैसा बिट है ये? टेपर सैंक बिट है, टेपर सैंक बिट। आगे चलेंगे, चेतावनी के चिन्हों की पृष्ठभूमि का रंग पीला होता है। चेतावनी की संकेतों की पृष्ठभूमि का रंग क्या होता है? तो इसका रंग जो होता है पीला होता है और त्रिभुज की आकृति में ये बना होता है। आगे चलेंगे, What is the <clears throat> which switch is used in the circuit, इस लिखा है सर्किट में किस प्रकार की स्विच का उपयोग किया जाता है, सर्किट में किस प्रकार की स्विच का उपयोग किया जाता है, तो इसे कहते हैं two way switch, two way switch कहते हैं, टू वे स्विच कहते हैं। आगे चलेंगे, श्रेणी परिपथ में खुले हुए प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है? श्रेणी परिपथ में खुले हुए प्रतिरोध पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो खुले प्रतिरोध के दोनों ओर कुल आपूर्ति वोल्टेज दिखाएगा, खुले प्रतिरोध के दोनों ओर कुल आपूर्ति वोल्टेज दिखाएगा, खुले प्रतिरोध के दोनों ओर कुल आपूर्ति वोल्टेज दिखाएगा। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या है? एक्स एल पी ई का पूर्ण रूप क्या होता है? एक्स एल पी ई का पूर्ण रूप जो होता है वो हमारे एक्स फुल फॉर्म जो हमसे पूछ रहा है वो हमसे पूछ रहा है X L P E, X L P E. तो याद रखेंगे cross linked polyethylene, cross linked polyethylene इसका फुल फॉर्म होता है। आगे चलेंगे, कौन सी विद्युत, कौन सी युक्ति धूप को विद्युत ऊर्जा में बदल देती है? कौन सी युक्ति है जो धूप को विद्युत ऊर्जा में बदल देती है? पहला है लाइट इमिटिंग डायोड है, लिक्विड क्रिस्टल डायोड है, लाइट डिपेंडेंट रजिस्टर है। तो इसको हम लोग कहते हैं फोटो वोल्टोइक सेल होता है। क्या होता है? फोटो वोल्टोइक सेल होता है। ये हमारा क्या करता है? धूप को विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। एसी समांतर परिपथ में प्रेरकत्व का पारस्परिक क्या है? एसी समांतर परिपथ में प्रेरकत्व क्या करता है, पारस्परिक क्या होता है? तो ये हमारा सस्टेंस होता है, सस्पेंस होता है, सस्पेंस, ऑप्शन नंबर बी। आगे चलेंगे, लिखा है what is the name of the road safety sign. इस सेफ्टी साइन का नाम क्या होता है? ये हमारा होता है गिव वे, रास्ता दे। क्या नाम होता है इसका? इसका नाम है गिव वे, रास्ता दे। अगर ये आगे चलेंगे, अगला हमारा क्या है? विस्तार लाइनों के लिए कौन सा कंडक्टर का उपयोग किया जाता है? विस्तार लाइनों के लिए कौन से कंडक्टर का उपयोग किया जाता है? तो हम लोग बेर कंडक्टर का इस्तेमाल करते हैं। कौन से कंडक्टर का? बेर कंडक्टर्स का इस्तेमाल करते हैं। What is the name of the resistivity? प्रतिरोधकता की इकाई क्या होती है? ओम इंटू मीटर होती है। प्रतिरोधकता की इकाई क्या होती है? ओम इंटू मीटर होती है। याद रखेंगे ओम इंटू मीटर। अगर हमसे पूछेगा चालकता की इकाई तो महो या साइमन या उसी को ओम प्रति मीटर कहते हैं। और जो प्रतिरोधकता की इकाई होती है वो हमारी होती है ओम इंटू मीटर। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन, श्रेणी परिपथ का क्या उपयोग होता है? परिपथ में फ्यूज को लगाते हैं। श्रेणी परिपथ का उपयोग क्या होता है? तो fuse in circuit, fuse in circuit होता है। आगे चलेंगे, मौजूदा अर्थ संयोजनों में अर्थ प्रतिरोध मूल्य को कम करने में कौन सा तरीका है? मौजूदा अर्थ संयोजनों में अर्थ प्रतिरोध मूल्य को कम करने का कौन सा तरीका है? इलेक्ट्रोड की लंबाई बढ़ा दें, अर्थ इलेक्ट्रोड का व्यास बढ़ा दें, अर्थ पिट हमेशा गीला स्थिति में रखें। तो क्या करेंगे? अर्थ पिट को हमेशा गीला स्थिति में रखेंगे। आगे चलेंगे, आर्क समन सुरक्षा के लिए किस प्रकार के प्रतिरोध का उपयोग किया जाता है? आर्क समन सुरक्षा के लिए किस प्रकार के प्रतिरोध का उपयोग किया जाता है? तो वो हमारा होता है बैरिस्टर, बैरिस्टर होता है। क्या नाम है उसका? बैरिस्टर। आगे चलेंगे, मोटाइज छेनी का क्या उपयोग होता है? तो लकड़ी में आयताकार छेद बनाने के लिए, लकड़ी में आयताकार छेद बनाने के लिए हम लोग मोटाइज छेनी का इस्तेमाल करते हैं। आगे आपसे पूछेगा फर्मर छेनी, तो फर्मर छेनी का याद रखेंगे, फर्मर छेनी जो होता है ये हमारा क्या करता है? तो सामान्य छेनीकरण कार्य करने के लिए हम फर्मर छेनी का उपयोग करते हैं। लेकिन अगर याद हमसे पूछ दिया, अगर हमसे पूछ दिया मोटाइज छेनी का, तो लकड़ी में आयताकार छेद बनाना। चुंबकीय वाहक बल की इकाई क्या होती है? एम्पियर टर्न होती है, एम्पियर टर्न्स होती है आपकी किसकी इकाई है? तो यह हमारा है चुंबकीय वाहक बल की इकाई। आगे देखेंगे what is the name of the safety sign, इस सेफ्टी साइन का क्या नाम है? तो ये हमारा कौन सा साइन है? तो याद रखेंगे इसे सूचनात्मक चिन्ह कहते हैं। ये हमें किसी न किसी बात का सूचना देता है। जैसे अगर प्लस का चिन्ह बताया है, बना है, तो ये हमें प्राथमिक चिकित्सा का सूचना देता है। आगे चलेंगे, संधारित्र में धारिता का मान किस कारक के द्वारा निर्धारित हो रहा है? संधारित्र में धारिता का मान किस कारक के द्वारा निर्धारित हो रहा है? तो एरिया, प्लेट के क्षेत्रफलों पर निर्भर करता है, प्लेट के क्षेत्रफलों पर। आगे चलेंगे, ट्रांसफार्मर तेल में कम नमी को प्रवेश करने से रोकने के लिए वेदर में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? ट्रांसफार्मर तेल में नमी को प्रवेश करने से रोकने के लिए ब्रेदर में किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो सिलिका जेल का। किस का इस्तेमाल किया जाता है? सिलिका जेल का। आगे चलेंगे, कंडक्टर को कंडक्ट्यूट को मोड़ने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? हिक्की का इस्तेमाल किया जाता है। कंड कंड्यूट को मोड़ने के लिए, कंड्यूट को मोड़ने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो उसे हम लोग हिक्की कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, कौन सी विद्युत मात्रा सीधे भंवर धारा के समानुपाती होती है? तो जो भंवर धारा के सीधे समानुपाती होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? आवृत्ति। लिखा है कौन सी विद्युत मात्रा सीधे भंवर धारा के समानुपाती होती है, तो उसे हम लोग फ्रीक्वेंसी कहते हैं। आगे देखेंगे, लास्ट क्वेश्चन है ट्रेड थ्योरी का। लास्ट क्वेश्चन है क्या ट्रेड थ्योरी का, कौन सा मीटर, कौन सा मीटर मोटर की गति को मापता है? तो टैकोमीटर जो होता है वो मोटर की गति को नापता है, टैकोमीटर। कौन सा मीटर? टैकोमीटर जो होता है वो हमारा मोटर की गति को नापता है, इसका नाम होता है टैकोमीटर। आगे चलेंगे तो हमारा है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस, से आपके छः क्वेश्चन हम कराएंगे। देखिए पूछा है पानी की विशिष्ट ऊष्मा का मान कितना होता है? पानी की विशिष्ट ऊष्मा का मान जो होता है वो हमारा होता है एक। और याद रखेंगे पानी का जो घनत्व होता है वो होता है हमारा एक हज़ार के जी पर मीटर क्यूब। आगे चलेंगे तो इसका जो करेक्ट आंसर सही है वो ऑप्शन नंबर बी है एक। आगे देखेंगे, लिखा है पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल कितना है? बहुत ही आसान है, इसका आंसर कितना जाएगा तेईस। कई बार करा चुके हैं। पाँच सौ उनतीस का वर्गमूल कितना होता है? तो तेईस होता है।
आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन जो है हमारा, एक आयताकार का परिमाप क्या होगा? इसकी लंबाई और चौड़ाई 20 सेंटीमीटर और चौड़ाई जो है और 18 सेंटीमीटर है। तो याद रखेंगे ये आयत है, ये 20 दिया है तो इसके सामने की भुजा भी 20 और ये 12 दिया है, ये कितना दिया है? तो ये 12 नहीं 18 दिया है और ये भी कितना है 18। अगर इसको जोड़ेंगे हम तो 40 और यहाँ से ये 36, ये टोटल निकल के जो आ जाएगा परिमाप छिहत्तर सेंटीमीटर आ जाएगा। कितना आ जाएगा? छिहत्तर सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन, फर्स्ट आर्डर लीवर के लिए कौन सा उदाहरण सही है? तो सीजर्स का एक पेयर जो है वो आपका क्या है, सही है। फर्स्ट आर्डर लीवर के लिए सीज-, सीजर्स का एक लेयर। आगे एम के एस प्रणाली में एम अक्षर का दर्शाता है तो ये मीटर दर्शाता है। एम के एस प्रणाली में एम अक्षर का दर्शाता है तो ये मीटर दर्शाता है। What is the square of the zero point zero one, zero point zero one का वर्ग कितना होता है? तो जीरो दशमलव ट्रिपल जीरो वन होता है। जीरो दशमलव ट्रिपल जीरो वन होता है हमारा जीरो पॉइंट जीरो वन का वर्ग। आगे देखेंगे ड्राइंग के question, identify the conventional symbol of the material. इस सिंबल मटेरियल जो ये बनाया हुआ है तो याद रखेंगे, ऐसे ऐसे जब करके बनाया रहे आपके फिगर में तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग पानी कहते हैं, वाटर कहते हैं। तो देखेंगे ये हमारा क्या बनाया है, ये हमारा वाटर बनाया है, पानी बनाया है, इसका करेक्ट आंसर सही है। What is the name of the symbol line of B, line B को क्या कहते हैं, लाइन बी को क्या कहते हैं? ऑप्शन देख लेंगे, आयाम रेखा की समाप्ति, लीडर लाइन, विस्तारित या आयाम रेखा, इसी को डायमेंशनल लाइन कहते हैं। कौन सा रेखा कहते हैं? इसी को डायमेंशनल लाइन कहते हैं। आगे चलेंगे, identify the name of the tool, इस टूल का नाम क्या होता है? ये हमारा होता है टू एंडेड स्पैनर। क्या होता है? टू एंडेड स्पैनर, या इसी को कहते हैं ओपन एंड स्पैनर होता है, ओपन एंड स्पैनर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चार क्या लिखा है, identify the conventional symbol of the material. इस जो मटेरियल बनाया है इसका नाम क्या है? तो देख लेंगे, पहला है इसका नाम जो है, जब ऐसा फिगर बनाया हो तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, ग्लास कहते हैं या कांच कहते हैं। क्या नाम है इसका? तो ये हमारा ग्लास है या कांच है। जब ऐसे करके ऐसे करके बना हो तो इसको हम लोग ग्लास कहते हैं। आगे चलेंगे, identify the name of the tool, इस टूल का नाम क्या है? तो देखिए ये बढ़ई के पास मिलेगा हमेशा, और ये लकड़ी के कामों में या समांतर भागों की जांच करने में या दो वस्तुओं के समकोण की जांच करने के लिए इस्तेमाल होता है। इसे बढ़ई की गुनिया कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इसे कहते हैं हम लोग बढ़ई की गुनिया, या इसी का नाम ट्राई स्क्वायर होता है। बढ़ई की गुनिया या इसी का नाम क्या है? Try square. आगे चलेंगे अगला क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर, कंपास का उपयोग क्या करने के लिए किया जाता है? तो कंपास जो होता है उससे हम लोग क्या बनाते हैं? सर्किल बनाते हैं। लंगड़ा प्रकार या कंपास से हम लोग क्या बनाते हैं? तो इससे हम लोग सर्किल बना रहे होते हैं। अब चलेंगे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, इससे हमारे 25 क्वेश्चन का डिस्कशन हम करेंगे, देख लेंगे एक बार।
पहला क्वेश्चन है, इंटरनेट पर की गई अवैध गतिविधि को क्या कहते हैं? इंटरनेट पर की गई गैर गैर अवैध गतिविधि को क्या कहते हैं? इसको लोग हम लोग कहते हैं साइबर क्राइम। क्या नाम है इसका? साइबर क्राइम एक अपराध आता है। आगे दिए गए प्रश्न की प्र, सही प्रतिक्रिया चुने। When did the accident happen? At at साढ़े दस लाइट ना लास्ट नाइट, एट साढ़े दस लास्ट नाइट। आगे चलेंगे। वी ए एन का विस्तार रूप क्या होता है? तो वी ए एन का विस्तार रूप जो होता है, वी का मतलब वाइड एरिया नेटवर्क होता है, वी ए एन, तो वी का मतलब वाइड होता है और नेटवर्क होता है वाइड एरिया, एरिया के बाद नेटवर्क, वाइड एरिया नेटवर्क। आगे चलेंगे। तेज और सीधा चलना, हा वाला भाव भाव क्या दर्शाता है? आत्मविश्वास दर्शाता है। तेज और तेज और सीधा चल रहे हैं तो ये हमारा आत्मविश्वास को दर्शाता है। उनके पर्यावरण के संबंध में जीवित चीज़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? इकोलॉजी कहते हैं। उनके पर्यावरण के संबंध में जीवित चीज़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी कहते हैं या इकोलॉजी कहते हैं। निष्क्रिय आवाज़ में कौन सा होता है? निष्क्रिय आवाज़ में कौन सा है? निष्क्रिय आवाज़ में जो है, her birthday was celebrate by us, her birthday was celebrate by us, option number C. आगे चलेंगे। पोमोडोरो के लिए इतावली शब्द क्या होता है? पोमोडोरो मतलब क्या होता है? टोमेटो, टमाटर के लिए पोमोडोरो इस्तेमाल करते हैं, टमाटर। आगे चलेंगे। अगला क्वेश्चन, सफल लोग असफलता को कैसे संभालते हैं? वे अपनी गलतियों से सीखते हैं। सफल लोग जो होते हैं, असफल लोग जो होते हैं, सफल लोग असफलता को कैसे संभालते हैं? वे अपने गलतियों से क्या करते हैं? सीख लेते हैं कि हमें दोबारा पुनः गलती नहीं करनी है। What is not a what which one is not a vowel, इनमें से कौन स्वर नहीं है? तो आई है, ए है, ई है, हमारा एफ जो है ये व्यंजन है, इसलिए करेक्ट आंसर व्यंजन हो जाएगा। आगे लिखा, अपने ग्राहक को बधाई दी है, अपने ग्राहक को बधाई दी है, ग्रीटिंग को पूरा करने के लिए आवश्यक निम्न उपयोग करना चाहिए। अपने ग्राहक को बधाई दी है, वीटिंग ग्रीटिंग को पूरा करने के लिए आपको निम्नलिखित में से किसी कथन का उपयोग करना चाहिए। मैं आपकी मदद कैसे कर सकता हूँ? आप क्या चाहते हैं? क्या आप बाद में आ सकते हैं? आप क्यों आप क्यों आए हैं? इसका जो करेक्ट आंसर सही है, मैं आपकी कैसे मदद कर सकता हूँ, ऑप्शन नंबर ए। आगे चलेंगे तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है? संदेश स्पष्ट होना, अगर आपका संदेश जो है वो स्पष्ट है तो इसे हम लोग कम्युनिकेशन जो होगा वो पुअर होगा। कैसा होगा? तो पुअर होगा। आगे चलेंगे।
निर्णय लेते समय इनमें से किस पर विचार किया जाना चाहिए? निर्णय लेते समय अपनी व्यक्तिगत प्राथमिकता, अपने व्यक्तिगत प्राथमिकता देनी चाहिए। आपकी व्यक्तिगत प्राथमिकताएं होनी चाहिए अगर आप कोई निर्णय ले रहे हैं। आर एम का फुल फुल फॉर्म क्या होता है? रे आर का मतलब होता है random access memory. R M का फुल फॉर्म जो होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। डब्ल्यू ए एन का पूछा है, वाइल्ड एरिया नेटवर्क होता है। आगे चलेंगे, व्यवसाय द्वारा उनके ग्राहक की पहचान को सत्यापित करने के लिए क्या उपयोग किया जाता है? तो व्यवसाय द्वारा उनके अपने ग्राहकों की पहचान के लिए व्यवसाय करने के लिए उपयोग क्या करना चाहिए, उपयोग की जाने वाली प्रतिक्रिया क्या है? तो ये हमारा है के वाई सी। क्या नाम है उसका? के वाई सी। आगे चलेंगे, इनमें से कौन एस डब्ल्यू ओ टी का पूर्ण रूप है? इनमें से कौन सा जो है एस डब्ल्यू ओ टी का पूर्ण रूप है? S W S W O T. S का मतलब स्ट्रेंथ होता है, वी का मतलब डब्ल्यू का मतलब वीकनेस होता है, अपॉर्चुनिटी होता है, थ्रेट होता है। स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी और थ्रेट होता है इसका एस डब्ल्यू ओ टी का फुल फॉर्म। आगे चलेंगे, आधुनिक संचार का नवीनतम और प्रभावी संसाधन कौन सा है? तो ये हमारा आधुनिक संचार का नवीनतम और प्रभावी संसाधन कौन सा है? तो ये इलेक्ट्रॉनिक मेल है। क्या है? Electronic mail. Question number सात क्या कहता है? ई पी एफ एक्ट उन्नीस सौ बासठ, ई पी एफ अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के मूल वेतन से कर्मचारी के वेतन का क्या योगदान है? तो कर्मचारी के वेतन का, वेतन के योगदान का न्यूनतम प्रतिशत क्या है? नौ दस बारह परसेंट है। कितना परसेंट है? तो बारह परसेंट याद रखेंगे। आगे चलेंगे, अधिनियम के लिए कौन सी योजना श्रमिकों के लिए स्वास्थ्य बीमा आवश्यक आवश्यकताओं को प्रदान करती है? तो ये हमारा होता है कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम। कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम होता है, कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम। आगे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर हमारा कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर है इक्कीस। दिए गए वाक्य में शब्द रोहन के बाद सही विराम चिन्ह चुनिए। रोहन डिवाइड, रोहन जो होता है, दिए गए शब्द में, दिए गए वाक्य में शब्द रोहन के सही विराम चिन्ह चुने। Rohan David and Ram hide and he shake. तो ये हमारा जो है, ये हमारा कॉमन अल्प विराम है। कौन सा विराम है? तो याद रखेंगे ये हमारा अल्प विराम है, कामा है। कौन सा एक ब्रेक ब्रेव ब्राउज़र है? तो ये हमारा इंटरनेट एक्सप्लोरर है, ये हमारा एक ब्रेव ब्राउज़र है। आगे चलेंगे, क्रोधित व्यक्ति की बॉडी लैंग्वेज क्या होती है? आक्रामक होती है। क्रोधित व्यक्ति की बॉडी लैंग्वेज कैसी होगी? ये हमारा आक्रामक होगी। साक्षात्कार काल प्राप्त करने के बाद अगला कदम क्या है? साक्षात्कार काल अगर आप प्राप्त करते हैं तो आपका अगला कदम साक्षात्कार में जाना चाहिए। क्या करना चाहिए? अगर आपको पता चल जाता है कि कहीं पे इंटरव्यू हो तो उसके लिए ज़रूर जाना चाहिए। अगला जो है, एस ई आर आई किसके लिए है? सॉर्टिंग आउट के लिए है। एस सेरी जो है सॉर्टिंग आउट के लिए है। सेरी जो होता है सॉर्टिंग आउट के लिए है। फाइव एस से क्वेश्चन था। The explainer the explain of the G D G D P, तो जी डी पी का फुल फॉर्म हमसे पूछा है। जी डी पी, जी का मतलब होता है ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट होता है। आगे चलेंगे तो सी पी यू से क्या तात्पर्य होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। क्या नाम है? Central processing unit. आगे चलेंगे तो ये क्वेश्चन हमारा पच्चीस नंबर था और हमने अभी तक देखा कि ट्रेड थ्योरी से हमारा था, ट्रेड थ्योरी से हमारा कितना क्वेश्चन आ रहा था, तो अड़तीस क्वेश्चन आ रहा था। और वर्कशॉप कैलकुलेशन से छः क्वेश्चन, ड्राइंग से हमारा ईडी से हमारा छः क्वेश्चन और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल से हमारा कितना क्वेश्चन था, तो टोटल ट्वेंटी फाइव। हमने अभी तक पचहत्तर क्वेश्चन का डिस्कशन कर लिया। एक क्वेश्चन दो नंबर का था और हमारा नंबर जो निकल के आता है एक सौ पचास नंबर का। सारे पेपर आपको इसी जैसे आएंगे और इसलिए आप लोग ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दें तथा आप अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें तथा अधिक से अधिक अपने दोस्तों में इसे शेयर करें, क्योंकि आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से ये सारा वीडियो जो है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। याद रखेंगे कि आपके पेपर जो होगा वो पेपर में सारे क्वेश्चन इसी क्वेश्चन बैंक से आएंगे, इसलिए आप इन क्वेश्चन बैंकों को ज़रूर देख करके जाएं।